रोहित शर्मा पर खड़े हुए सवाल क्यों कर रहे हो इस खिलारी को बरबाद क्यों प्लेइंग लेवन में नहीं खिलाते हो क्यों हमेशा इस खिलारी को बाहर बेठाते हो रोहित शर्मा को एक शांदार कप्तान माना जाता है ऐसा माना जाता है कि रोहित शर्मा हमेशा सभी खिलाडियों को सपोर्ट करते हैं और उन्हें मोटिवेट भी करते हैं लेकिन अब इसी शांदार कप्तान पर सवाल खड़े हो रहे हैं रोहित शर्मा पर एक खिलाडी का करियर बरबाद करने के आरोब लग रहे हैं और ये आरोप ना तो किसी पूर खिलाली ने लगाए हैं और ना ही किसी मौजूदा क्रिकेटर ने बलकि रोहिद शर्मा पर ये आरोप क्रिकेट फैंस लगा रहे हैं चलिए आपको बताते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है रोहिद शर्मा पर ये सवाल क्यों खड़े हो रहे हैं रोहिद शर्मा की कप्तानी वाली मुंबई इंडियन्स का प्रोदर्शन IPL 2022 में बेहत खराब रहा पांच बार की IPL चैंपियन ये टीम इस सीजन में प्ले आफ तक नहीं पहुँच पाई हाना की इस सीजन के आखरी मैच में मुंबई इंडियन्स ने दिल्ली को हराया और अपनी बची कुछी लाज बचा ली लेकिन दिल्ली के खिलाफ खेले गए मैच में रोहिच शर्मा पर सवाल खड़े हो गए एक तो रोहिच शर्मा खुद इस मैच में दो रन बना कर आउट हुए इस मैच में रोहिच शर्मा ने टॉस जीता और पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया लेकिन इस मैच में एक खिलारी को ना खिलाए जाने पर रोहित शर्मा से क्रिकिट फैंस नाराज हो गए रोहित शर्मा अब क्रिकिट फैंस के निशाने पर आ गए फैंस ने तो हिट मैन पर इस खिलारी के करियर को बरबाद करने तक का आरोप लगा दिया अब आप सोच रहे होंगे कि कौन है ये खिलारी जिसके लिए फैंस रोहित शर्मा तक को ट्रोल कर रहे हैं तो ये खिलारी कोई और नहीं ये है जूनियर तेंदूलकर यानि की अरजुन तेंदूलकर पूरे सीजन अरजुन को रोहित में रखा बाहर रोहित शर्मा ने अर्जुन तेंदूलकर को पूरे सीजन मुंबई इंडिन्स की प्लेइंग 11 में मौका नहीं दिया लगातार फैंस उम्मीद लगाए बैठे रहे कि अर्जुन तेंदूलकर को जल्दी ही मौका मिलेगा लेकिन ऐसा आखरी मैच तक भी नहीं हुआ मुंबई की टीम में दो बदलाव जरूर हुए लेकिन दिल्ली के खिलाफ आखरी मैच में भी अर्जुन तेंदूलकर को मौका नहीं दिया बस इसी वज़े से क्रिकेट फैंस रोहित शर्मा पर बहलग गए बुरी तरह रोहित पर भरके क्रिकेट फैंस रोहित के इस फैसले से फैंस बेहब नाराज हैं और वो सोशल मीडिया पर जम कर अपनी भरास निकाल रहे हैं और रोहित शर्मा को जम कर ट्रोल कर रहे हैं कई क्रिकेट फैंस का तो ये तक मानना है कि अर्जुन टीम में खेल रहे कई खिलारियों से बहतर हैं ट्विटर पर भी लोगों ने अर्जुन तेनूलकर को लेकर जम कर अपने रियाक्शन दिये हैं। और अब ये खिलारी सोशल मीडिया पर भी ट्रेंग कर रहा है। रोहित शर्मा की खिचाई करते हुए एक ट्विटर यूजर ने लिखा अठाइस मैच में रोहित शर्मा ने अर्जुन तेनूलकर को एक भी मौका नहीं दिया। कि सब को मौका दिया तो अर्जुन तेनूलकर को क्यों नहीं। क्या सिर्फ इसलिए क्योंकि वो सचिन तेनूलकर के बेटे हैं। दोस्तों आपको क्या लगता है जिस तरीके से मुंबा इंडियन्स का इस सीजन में प्रदर्शन खराब रहा। उसके बावजूद भी अर्जुन तेनूलकर को रोहिट शर्मा ने प्लेंग 11 में मौका नहीं दिया। क्या अर्जुन तेनूलकर को इस सीजन में मैच खिलाया जाना चाहिए था। क्या अर्जुन तेंदूलकर को मुंबई इंडिन्स का टीम मेनेजमेंट अगले सीजन में मौका देगा कॉमेंट करके अपनी राय हमें जरूर बताएं और ये भी बताएं कि अर्जुन तेंदूलकर को ना खिलाए जाने पर रोहित शर्मा को ट्रोल करना कितना सही है बूलिएगा